आपको सिंपली एक फोटो को सिलेक्ट करना है एंड फिर आप लोग जो भी फोटो को सिलेक्ट करना चाहते हो आपको सिंपली उस पर टैप करना है एंड वो फोटो सिलेक्ट हो जाएगा। देन आपको इन फोटो को होल्ड करके रखना है एंड नीचे से स्वाइप करके आपको होम में जाना है। देन आपको इस फोटो को जहां भी शेयर करना है, इंस्टाग्राम, फेसबुक या व्हाट्सएप, आपको उस ऐप को ओपन करना है और वहां पे आप लोग सिंपली इन फोटो को ड्रॉप कर सकते हो एंड ये फोटो सेंड हो जाएगा। सो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ऐसे ही कुछ सीक्रेट hidden iPhone tricks के बारे में जिसके बारे में आपको बिल्कुल नहीं पता है। So let's get started. अगर आप लोग कुछ ऐप को मूव करना चाहते हो तो आपको एक एक ऐप को सिलेक्ट करके करने की जरूरत नहीं है। आपको एक ऐप को सिलेक्ट एंड होल्ड करना है, देन आप लोग टैप करके बाकी सारे ऐप्स को सिलेक्ट कर सकते हो एंड सारे ऐप्स को एक साथ मूव कर सकते हो। और ये गेस्चर फाइल्स और फोटो में भी काम करता है, तो आपको सिंपली एक आइटम को सिलेक्ट करना है, देन आप लोग टैप करके बाकी सारे आइटम्स को सिलेक्ट कर सकते हो। तो iPhone में कुछ हिडन गेस्चर्स भी देखने को मिल जाते हैं जिसके बारे में आपको नहीं पता होगा। तो अगर आपको दो ऐप के बीच में स्विच करना है, आपको सिंपली होम बटन को स्वाइप करना है एंड आप लोग दूसरे ऐप में पहुंच जाओगे। एंड दूसरा गेस्चर, अगर मैंने यहाँ से कुछ टाइप किया और मुझे अंडू करना है, सिंपली मुझे थ्री फिंगर से स्वाइप लेफ्ट करना है एंड आप लोग देख सकते हो अंडू हो जाएगा। एंड अगर मुझे इसे रिडू करना है तो मुझे थ्री फिंगर से स्वाइप राइट करना है एंड रिडू भी हो जाएगा। और इसका यूज आप लोग गैलरी में भी कर सकते हो। अगर कुछ डिलीट हो गया गलती से, आप लोग सिंपली इस थ्री फिंगर गेस्चर का यूज कर सकते हो एंड सब कुछ वापस आ जाएगा। So you can simply use your three finger for undo and redo. अगर मुझे कुछ भी कॉपी करना है तो मुझे सिंपली थ्री फिंगर से पिंच इन करना है एंड ये कॉपी हो चुका है। एंड मुझे इसे अब जहाँ पेस्ट करना है मुझे थ्री फिंगर से पिंच आउट करना है एंड इसे मैं आसानी से पेस्ट भी कर सकता हूँ। तो ऐसे करके आप लोग किसी भी फोटो को कॉपी करके किसी को सेंड कर सकते हो। और सेम गेस्चर से आप लोग किसी भी टेक्स्ट को भी कॉपी कर सकते हो और इसे आप लोग जहाँ पेस्ट करना चाहते हो वहाँ पेस्ट कर सकते हो। यहीं पे नेक्स्ट फीचर है, आप लोग सफारी से कुछ इमेजेस को उठा के डायरेक्टली किसी को सेंड कर सकते हो बिना सेव किए। इसके लिए सिंपली आपको एक इमेज को सिलेक्ट एंड होल्ड करना है एंड इसके बाद आपको जो भी इमेजेस और ऐड करने हैं आप लोग सिंपली एक सिंगल क्लिक करके ऐड कर सकते हो। अब इस इमेज को होल्ड करके रखना है एंड नीचे से होम में जाना है एंड इसे आप लोग जहां भी शेयर करना चाहते हो उस ऐप को ओपन करना है एंड यहाँ पे आप लोग डायरेक्टली इसे ड्रॉप कर सकते हो। आपको किसी भी इमेज को सेव करने का जरूरत भी नहीं पड़ा और आपने सामने वाले को सेंड भी कर दिया। और ऐसा ही अगर इन इमेजेस को आपको अपने फ़ोन में सेव करना है तो सिंपली आपको सारे इमेजेस को सिलेक्ट करना है, देन आपको होम में आना है एंड आपके फोटोज ऐप को ओपन करना है एंड यहाँ पे इसे ड्रॉप कर देना है एंड आप लोग देख सकते हो सारे इमेजेस आपके गैलरी में आ चुके हैं। नेक्स्ट फीचर है, अगर आप लोग आई मैसेज में कुछ भी टाइप करते हो तो आपके सामने ये आइकन देखने को मिलेगा। आप लोग इस पर क्लिक करते हो तो आपके सामने यहाँ पे कुछ टेक्स्ट इफेक्ट्स देखने को मिल जाते हैं और ये कितना ही ज़्यादा कूल है। आप इसमें से कोई भी सिलेक्ट करके सामने वाले को सेंड कर सकते हो और सामने वाले को भी सेम इफेक्ट दिखेगा। नेक्स्ट यहीं पे एक हिडन गेस्चर है, अगर आप लोग फोटो को एक्सेस करना चाहते हो तो आपको पहले प्लस पे क्लिक करना होगा, देन फोटो में जाना होगा। लेकिन अगर आप लोग प्लस बटन को होल्ड करते हो तो आप लोग देख सकते हो फोटोज आपके सामने ओपन हो चुका है। अब चलते हैं Camera में। अगर मैं इस कैप्चर बटन को स्लाइड लेफ्ट करता हूँ तो आप लोग देख सकते हो मैं ब्रश शॉट ले सकता हूँ, मतलब कि एक साथ में बहुत सारे पिक्चर्स क्लिक कर सकता हूँ। और अगर मैं इसे स्लाइड राइट करता हूँ तो वीडियो रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाता है। तो अगर ये ट्रिक्स आपको नहीं पता थे तो वीडियो को लाइक कर सकते हो एंड चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो for more videos like this. यहीं पे अगर मैं वॉल्यूम अप बटन को भी होल्ड करता हूँ तो मैं शटर शॉट ले सकता हूँ।
और अगर मैं वॉल्यूम डाउन बटन को होल्ड करता हूँ तो वीडियो रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगा। अगर मैं फोटोज़ के सर्च में जाता हूँ तो मैं यहाँ से कुछ भी सर्च कर सकता हूँ, like morning, evening, sunset, sunrise, bike ride, I can search anything. आप लोग यहाँ से कोई इमोशन भी सर्च कर सकते हो, जैसे कि मैं यहाँ पे टाइप कर रहा हूँ हैप्पी, एंड यहाँ पे जितने भी वीडियोज़ या फोटोज़ में हैप्पी फेसेस है वो सारे यहाँ पे आ जाएंगे। साथ ही यहाँ से आप लोग कोई भी वर्ड सर्च कर सकते हो और जितने भी फोटोज़ में ये वर्ड होगा कहीं पे भी स्क्रीनशॉट या कोई भी टेक्स्ट में, वो सारे फोटोज़ आपके सामने आ जाएंगे। इससे भी तगड़ा आप लोग कोई भी साउंड भी सर्च कर सकते हो, जैसे कि मैंने यहाँ से लाभ सर्च किया और आप लोग यहाँ पे वॉइस का आइकन देख सकते हो। मुझे इस पर क्लिक करना है और मेरे सामने वो सारे वीडियो आ चुके हैं जिसमें भी थोड़ा बहुत लाफ है। नेक्स्ट मैं क्लैप सर्च कर रहा हूँ एंड मेरे सामने वीडियो आ चुका है जिसमें कि क्लैप साउंड यूज हुआ है। साथ ही आप लोग कोई भी लोकेशन, सिटी या प्लेसेस को भी सर्च कर सकते हो। तो अगर इस वीडियो से आपको कुछ भी नया सीखने को मिला तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो एंड इस वीडियो को अपने iPhone वाले दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हो। Thanks for watching.